Hi guys, welcome to my channel, my name is Priyadogra and I'm back again with another video आज किस वीडियो में मैली कराई हूँ आपके लिए Microsoft की तरफ से आपको एक internship opportunity मिल रही है चाहे आप student है, अगर आप काम करते हैं बट आप फिर भी Microsoft के साथ अपनी इस internship में participate करना चाहते हैं आप कर सकते हैं, anybody can apply for this और यहाँ पे कुछ hard and fast rule भी नहीं है, जादा कुछ आप से मांगा भी नहीं गया है इतनी जादा requirements नहीं है, simply अगर आपको computer के बारे में knowledge है, IT के बारे में knowledge है दिन आप बहुत रराम से इस चीज़ के लिए apply कर सकते हैं और यहाँ पे यह paid internship रहने वाली है, आपके पास बाकि सारी की सारी details मैं आज आपको इस वीडियो में दूँगी, कैसे आपको apply करना है मैं भी आपके साथ साथ यहाँ पे apply करूँगी सो पूरा step by step में process आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ चिल यह शुरू करते हैं हमारी इस वीडियो के साथ, सो विदाओ वस्तिंग अनी ताम, लेस्टे इस वीडियो Before starting the video, I would like to request all my viewers, if you are new to my channel, then please go and subscribe to it and don't forget to hit the bell icon so that you never miss an update Also, I am active on my telegram channel and my whatsapp group, so if you want to ask me anything related to free courses, certification or anything related to your career, then you can join me there So, this is a related job post, I got linkedin में मिली थी, linkedin में यह 6 आज पहले ही update की गई है but यहाँ पे अगर आप थोड़ा लेट मेरी वीडियो देखते हैं और आपको यहाँ पे यह दिखता है कि application यहाँ पे close हो चुकी है Don't worry, आप थोड़े थोड़े दिनों में चेक करते रहें because Microsoft की तरफ से जो internships निकाली जाती है यह थोड़े थोड़े दिनों बाद आपके लिए जो है वो live कर दी जाती है So, don't worry, अगर आप इस पर apply नहीं कर पाएंगे So, आपको जो है वो ऐसे मौके बार-बार मिलते रहेंगे बात करते हैं job के बारे में So, job में यहाँ पर आपको just कुछ नहीं करना है Research and development से related आपकी यह जो है वो job function रहेगा Industry आपकी IT रहने वाली है अगर आपको computer hardware, software के बारे में थोड़ी सी भी knowledge है Then you are eligible for the internship आप बहुत राम से इस internship के लिए apply कर सकते हैं Paid internship आपकी रहेगी आपको pay किया जाएगा Microsoft की तरफ से और आप यह तो जानते हैं कि Microsoft के अगर आपको internship भी मिल रहे है So, आपको अच्छा खासा pay कर दिया जाता है As a student आपके लिए काफी रहता है वो Qualification के अगर मैं बात करूँ इसके लिए कर सकता है Apply कोई भी इसके लिए apply कर सकता है बागी की सारी details आपको मिलेगी जब आप एक बार apply पे click करेंगे जैसे आप एक बार apply पे click कर देंगे Microsoft की official platform पे पहुँच जाएंगे आप यहाँ पे इस job के बारे में जो है वो सारी details दिकी गई है qualification, responsibilities आपकी mainly क्या रहेगी आपका जो section रहेगा वो mainly रहेगा research आपको mentors a lot कर दिया जाएंगे उन mentors के साथ आपको क्या करना है किसी भी नई topic पे research या आपको बता दिया जाएगा और उनी चीज़ों पे आपको काम करना होगा अपने mentors के साथ अब देखते हैं हमने apply कैसे करना है तो उपर ही आपके पास यहाँ पे apply now का button दिया गया है click कीजिए सबसे पहले आपको account create करना है so if you have account with Microsoft, LinkedIn, Facebook और Google तो आप directly इसमे sign in कर सकते हैं इधर आप Microsoft की एक ID बना लीजे और उसके साथ यहाँ पे आप sign up कर लीजे जैसे आप यहाँ पे अपना जो है वो account create कर लेंगे second step में आपके पास जो है वो कुछ application से related process रहता है यहाँ पे कुछ आपकी details मागी जाएगी first step में आपको अपना resume upload करना है so वो आप यहाँ पे कर दीजे second step में आपको अपनी जो है वो contact information देनी है जैसे आप अपना naam, last name आपकी email address, आपका phone number आपका street address वगएर आपकी location का address सारा चीज़े आप यहाँ पे mention कर सकते हैं अगर कोई website या social URL है तो वो भी mention कर दीजे experience भी आप यहाँ पे अपना mention कर सकते है if you have worked कोई आपने internship पहले लगाई है या कोई आप job कर रहे है तो वो भी आप यहाँ पे enter कर सकते हैं आपनी job related सारी details आप यहाँ पे enter कर सकते हैं उसके बाद आपकी education details वागी गई है आपका school, country region कब आपने pass out किया है अगर आप already जो है वो अभी अपना complete नहीं किया है अपने pursuing है तो भी आप यहाँ पे mention कर सकते हैं और अपनी level of education देनी है आपने graduation की है post graduation है, masters है वो आप यहाँ पे mention कर सकते हैं then after आपको अपना skill area जो है वो mention करना है कि आपको सबसे ज़ादा किसमे expertise है वो आप mention कर दीजे last में आपको attachment करनी है यहाँ पे जो भी आपने कोई sample देना है अगर आपने किसी चीज में काम किया है कोई project बनाया है या भी तक कोई internship की है उसमें किस तरह की आपने काम किया है वो आप यहाँ पे upload कर सकते हैं अपना document then after you can click on continue with the application एक बार आपकी application complete हो जाएगी then after आपका यहाँ पे जो है वो five step का process रहता है आपका candidate जो है वो information ली जाती है first step में आपके पास आपका gender information मागा जाएगा second step में आपके कुछ candidate questions पूचा जा रहे है are you currently employed by the government or government agency in any capacity so आप yes or no की form में यहाँ पे जो है वो selection अपनी कर सकते है first step में आप से पूचा जा रहा है are you currently employed so वो आप यहाँ पे mention कर सकते है and then after you can click on submit and last step जो है आपके पास वो है portal specific forms तो यहाँ पे आपका अपनी जो है वो job location के बारे में specify करना है are you legally authorized to work in a country so yes पे click कर दीजिए यह मैं बता देती हूँ mainly India के students के लिए है so अगर आप India के resident है तब आप यहाँ पे जो है इस internship के लिए apply कर सकते है यहाँ पे आप अपनी according जो है वो option select करके then you can click on submit so इसी के साथ आपका जो है यहाँ पे application process complete हो जाता है पूरे steps मैं आपको बता दिये कैसे आपको apply करना है I hope आपको इस application complete करने में फिलाल कोई problem नहीं आएगी in case अगर आपको फिर भी कोई doubts रह जाते है then you guys can ask me in the comment section below and इसके बाद आप मेरे साथ connect भी कर सकते है मेरे social media platforms में या आप मेरे साथ directly जुड़िये मेरे whatsapp group में और मेरे telegram channel में लिंक आपको नीचे description में मिल जाएगा so जलोदे से जाएए आप भी इस internship पे लिए apply कर सकते है step by step process में आपको बता दिया है बस आपको इनी चीज़ों को follow करते जाना है so आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आई है so इसे like और share जरूर कीजिए अपने friends के साथ अपने colleagues के साथ तकि उनको भी इसके बारे में सारी की सारी information मिल सके so मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए thank you so much have a good day